Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ mini chocolate cake की रेसिपी जो कि बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। तो आज मैं यही बनाने वाली हूँ, तो चलिए बनाना शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर पहले हमें क्या करना है कि ड्राई इंग्रेडिएंट को छान लेना है। तो मैंने यहाँ पर एक कप मैदा लिया है और एक table spoon cocoa powder, half teaspoon baking powder add कर लेंगे और एक पिंच नमक ऐड कर लेंगे और इन सबको छान लेना है अच्छे से। छानने से क्या होता है कि सारे ड्राई इंग्रेडिएंट जो हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाते हैं और इसमें कोई गांठें वगैरह नहीं बनते हैं। तो मैं यहाँ पर कप से मेजर करके ले रही हूँ। तो मैंने जिस कप से मैदा एक कप लिया था ना, उसी कप से आधा कप शक्कर लिया है और आधा कप दूध डाल दे रही हूँ। तो दूध आप बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर लीजिएगा, बिल्कुल नॉर्मल लेना है। और इसी में one fourth cup refined oil add करेंगे। रिफाइंड ऑयल भी विदाउट फ्लेवर का लेना है, जिसमें कोई फ्लेवर ना हो, न्यूट्रल फ्लेवर का होना चाहिए। और इसको पीस करके इस तरह से तैयार कर लेना है। अब जो चीनी और दूध का पेस्ट बनाया था उसे ड्राई इंग्रेडिएंट में डाल देना है और इसे मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर अब दूध ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पर एक कप दूध लिया है। अब इसमें धीरे-धीरे करके दूध को ऐड करेंगे और इसे मिलाते जाएंगे और इसे एक ही डायरेक्शन में मिलाते हुए इसका बैटर बना करके तैयार कर लेना है। तो अब मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाऊंगी। जब ये ऊपर से गिराएं तो रिबन की तरह नीचे बने, तो बस ये परफेक्ट है। और इस केक को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर अपे पैन का यूज किया है। आप चाहो तो इडली मेकर में भी बना सकते हो। तो पहले इन्हें अच्छे से ग्रीस कर लेना है ऑयल लगा के, और उसके बाद इसमें बैटर को भर लेना है और ऊपर से डेयरी मिल्क का एक एक क्यूब रख लेना है ताकि अंदर से भी ये पूरी तरह से चॉकलेटी बने। और ऊपर से थोड़ा-थोड़ा इसके ऊपर बैटर भर लेंगे इस तरह से। यहाँ पर क्या करें कि सारे मोल्ड को भर लें एक बार, उसके बाद ही गैस पर इसे रखें पकने के लिए। और अब हम गैस के ऊपर अपे पैन को रख लेंगे और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। और अब इन्हें पाँच मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे और पाँच मिनट के बाद प्लेट हटाएंगे, उसके बाद चेक करेंगे। तो आप देख सकते हो पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अब मैं इसे आपको पलट करके भी दिखा रही हूँ और इसे पलट करके भी एक मिनट के लिए सेंक लेना है। तो एक मिनट होने के बाद इसे प्लेट में निकाल लेना था, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ी लेट हो गई, इसलिए एक दो केक में जो है ना थोड़ा सा डार्क कलर आ गया है। बट दूसरी बार जो मैंने बनाया था ना, ये अच्छा बन करके तैयार हुआ है। ये दोनों तरफ से अच्छे इसके कलर आए हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इस केक को ट्राई कीजिएगा, ये बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं चॉकलेट केक। मैं इसे आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, ये अंदर से कितने सॉफ्ट बने हैं और चॉकलेट भी मेल्ट हो गई अच्छे से। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।